Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं हूं firoj hashmi, आप देख रहे हैं Prahar Times. mumbai मायानगरी बीएमसी की लापरवाही सामने आई। बीएमसी ने एक सौ के अंतिम संस्कार के तीन दिन बाद बताया कि मृतक कोरोना पॉजिटिव थी। इतना सुनते ही मृतक के परिवार वाले व सोसाइटी के लोगों में संकट की पहाड़ टूट पड़ा और तरह-तरह के सवाल परिवार वालों के मन में उठने लगा। mumbai के कूपर अस्पताल में नेहा की मौत हुई, तब डॉक्टरों ने सामान्य मौत बताकर शव परिवार को सौंप दिया। परिवार वालों ने कहा भी अगर शक है तो आप बॉडी रोक सकते हैं, लेकिन उन्होंने कहा ठीक है। और जब एम्बुलेंस मांगी तो डॉक्टर ने कहा एम्बुलेंस सिर्फ कोरोना मरीजों के लिए है, कोरोना मरीज हैं सिर्फ उसमें एम्बुलेंस में ही जा सकते हैं। इसका मतलब कोरोना मरीज नेहा नहीं थी, तो फिर कैसे तीन दिन बाद कोरोना घोषित किया गया। दरअसल मामला है कांदीवली लालजी पाड़ा में जय भारत बिल्डिंग की, और इस घटना के बाद अड़ोस पड़ोस के सभी लोग घबराए हुए। कोरोना पॉजिटिव नाम सुनकर, जिसका तीन दिन पहले अंतिम संस्कार कर चुके हैं। अट्ठाईस साल की मृतक नेहा को निमोनिया और टीबी दोनों हुआ था। इलाज के लिए कूपर अस्पताल में एडमिट किए थे और वहीं उसकी मौत हो गई थी। अब सवाल खड़े हो रहे हैं, जब कोरोना टेस्ट किया था तब बॉडी रोकी क्यों नहीं, दी क्यों? परिवार वालों का कहना है इसका जिम्मेदार बीएमसी है, बीएमसी पर आरोप लगाई है। लेकिन अब बीएमसी ने घर के सभी सदस्यों को क्वारंटाइन कर दिया है। यह हैरान करने वाली खतरनाक बात है, क्योंकि नियम सरकारें प्रशासन ही बनाती है और उसे यहाँ पर फॉलो नहीं किया गया, क्योंकि कोरोना मरीज के शव को घर वालों को नहीं दिया जाता, सीधे अंतिम संस्कार कर दिया जाता है। क्योंकि यहाँ तो शव बिल्डिंग में लाया गया, लोगों ने अंतिम दर्शन भी किए और तीन दिन बाद कोरोना पॉजिटिव की कहानी सामने आई। उसके बाद पूरे क्षेत्र में, पूरे इलाके में सनसनी मच गई। और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे Prahar Times.